जंग है विधान सभा की, वो काफी दिल्चस्प होती हुई दिख रही है अगर बात हर्याना की की जाए तो तमाम पार्टियां इस वक्त वहाँ पर दावा कर रही है लेकिन सबसे ज्यादा दिल्चस्पी इस वक्त विधान सभा चुनाव माहराज के होते हुए नजर आ रहे हैं दरसल अगर देखा जाए परिस्तियां उतनी गंभीर बनती हुई बीजेपी के लिहाँ से नहीं दख रही हैं बीजेपी को जिम्मेदार एक तरफ से ठहरा रहे हैं कि बीजेपी की वज़े से ये गड़बंधन तूटा है हमला शिवसेना की तरफ से कहीं न कहीं छुटपुड रूप से जरूर किया जा रहा है सामने आ सकती है चर्चा करेंगे इस पर लेकिर पहले आपको एक रिपोर्ट दिखाते है महारास्ट में 15 अक्टूबर को होने वाले विधान सबाचुनाओ के लिए बीजेपी जोर शोर से प्रचार अभियान में जुट गई है बीजेपी के स्टार प्रचारक पीम नरेंद्र मोधी भी रैलिया करने में जुटे हुए है पीजेपी जहां विधान सबाचनाओ में भी मोधी के नाम पर वोट पांग रही है और वोटरों से बीजेपी के पक्ष में वोट करने की अपील कर रही है वही रैवार को जहां पीम मोदी ने सांगली, घूंदिया और नासिक में रैलिया की ये तीनों विधान सबाशेत्र NCP के कड़ माने जाते हैं मोदी ने सांगली रैली में जहां कॉंग्रेस और NCP पर जुबानी हमला बोला और कहा कि राज्ये को कॉंग्रेस NCP मुक्ट करना है ये एक ही चप्पर कट्टे बट्टे के चप्पर हैं दोनों की आदते समान है, इरादे समान है, मक्सद एक है और ये राश्टबाजी नहीं है, ये ब्रस्टाचारवादी है और इसले भाईयो भेनों, बहुत हो चुका साथ साल तक जितना लूटा लूट लिया हम मेरे नौजवानों ताय करो, ये तेश किसी को लूटने नहीं दिया जाएगा ओधी ने अपने भाशन में कॉंग्रेस प्रो अपनी गिरवान में ज्हाकने को कहा कि वो अपने कारकाल में किये कामों का न देखकर हमारे सौ दिनों का काम देख रही है कि पांग्रेस पार्टी मुझे पूछ रही है कि साट साल हुए जो देश की गादी पर बैठे थे राज्यों की गादी पर बैठे थे पंचायत से पार्लामेंट तक सब जगा पर उनीका जंडा फैरता था साट साल तक एथ चक्री राज किया था वो साट साल का तो हिसाब नहीं दे रहे हैं मोधी से साट दिन का हिसाब मांग रहे हैं वही मोदी ने NCP को भी नहीं बक्षा मोदी ने NCP प्रमुख शरद यादव पर भी हमला बोला कहा कि राज्य के मुख्यमंतरी रहते हुए और देश के क्रिशी मंतरी रहते हुए भी ये राज्य के किसानों की हाथ मत्या नहीं रोक पाए ये Congress के नेता NCP के नेता और हर सान 3,700 किसानों ने आत्मा हत्या किये हैं मेरे रायों गरनों और कॉंग्रेस और NCP की आँख में से आँसु तख लट अपके ऐसी निर्वेश धरकार इंदुस्तान के किसी कौने बें नहीं है था है अपनी सभी रेलो में मोदी कॉंग्रेस और NCP पर हमला करने से नहीं चूक रहे हैं और शिवसेना पर कटाक्ष करने से बच रहे हैं वहीना कहीं मोदी को अभी भी राज्य में कॉंग्रेस और NCP से ही डर है अब देखने वाली बात होगी क्या महाराज विधान सभा में भी मोदी मोट्रों को बीजेपी के बख्ष बिलाने में सपन होगे उतरशनी उसके रिपोर्ट तो इस वक्त प्रधानमंती नरेंद्र मोदी बीजेपी की तरफ से किसे अपना विरोधी मान रहे हैं या देखा जाए तो क्या कॉंग्रेस और न्सीपी इस वक्त प्रधानमंती नरेंद्र मोदी की मुख्य विरोधी पार्टिया है या शिवसेना को भी कही ना कहीं कंसिडर किया जा रहा है सवाल यह है कि क्या कुछ चल रहा बीजेपी के और साधी साथ शिवसेना के बीच में परस्तितियां क्या बनों एक रिपोर्ट देखे बीजेपी का शिवसेना से 25 साल पुराना गड़बंधन तूट चुका है लेकिन अभी भी बीजेपी शिवसेना के खिलाफ बोलने से बच रही है और इसका कारण मोदी ने अपने महराज की चुनावी रैली में शिवसेना के खिलाफ कुछ नहीं बोलने का ऐलान भी किया राजनिती से उपर भी आदर और सद्धा के कुछ तत्व रहते हैं उसको राजनितिके तराजू से तोला नहीं जा सकता है उनकी गेर मौजूदकी का पहला चुनाव है और मेरा कर्तब बनता है कि उनके आधर में शिवसेना के खिलाब एक शब्द भी नहीं बोलूँगा कहीं ना कहीं राजनितिक गल्यारों में अठकलों का बाजार शुरू हो गया रही क्या बीजेपी अभी भी शिवसेना से गडबंधन मनाना चाहती है क्योंकि गडबंधन तूटने का कारण सीएम पद को लेकर ही माना गया था और शिवसेना ने गडबंधन तूटने के लिए बीजेपी को ही जिरमेदा ठहराया था तो वहीं बीजेपी के वरिष्ट ने दालाल कुष्ण आडवानी ने भी शिलसेना और बीजेपी कड़बंदन तूटने पर नाखुशी जाहिर की थी मैं इस तरीके से देखता हूं कि मुझे खुशी होती है टूटता नहीं लेकिन यह बात भी सही है कि बहुत दिनों से हमारी पार्टी के लोग कहते थे कि हम सीटों का जो बटवारा है वह कोई समुचित नहीं है और हमको सीटे ज्यादा बिलनी चाहिए मैं इस मामले में जानत जानी जादा क्योंकि मैं उस मामले में कभी उल्जा रहे लेकिन हाँ जब मुझे कहा गया उदर ठाकरे ने फोन करके मुझे कहा तो मैंने उसके बाद गड़ करीजी से स्विश्र में बात की उन्होंने कहा कि मैं बात कर रहा हूं कही ना कही अभी भी बीजेपी को शिवसेना से गड़बंधन तोड़ने का अफसोस है जिसका प्रमान मूदी ने अपनी रैली में कर दिया जिसे कही ना कही ये कहना गलत नहीं होगा कि क्या बीजेपी और शिवसेना के बीच चुनाव फिक्सिंग हो गई है दर्शन होंगे तो हम शिवसेना पर किसी भी तरीकी कोई टिपणी नहीं करेंगे क्या प्रधानमंती नरेंद्र मूदी अपने उस वादे को निभा रहे हैं या अभी भी कोई गुंजाइश बाकी है कोई ऐसी जगह बाकी है जो भरी जा सकती है ओम वर्मा साब वरिश पत्रकारी सर हाला कि MNS को भी इसमें काउंट कर लूँ तो पांच हो जाएंगे पार्टियां का काफी हैं लेकिन इस वक्त जो मेन लडाई जो नजर आ रही है वो किसके बीच में नजर आ रही है दरसल परस्थतियां जो है उस पर एक एक ओस्ती जमी हुई है उभर कर सामने नहीं आ रही है कि आखिर अब ये लडाई चल किसके बीच में रही है देखिए महराष्ट में लडाई बहुत दिल्चस्प हो गई है दोनों में सभी पार्टियों में गडवंदन तूट चुका है ये सभी को जानकारी है दरसल बीजेपी का मुख फोकस सरकार के खिलाफ है वहां के कॉं शियुसेना के लगातार हमले हो रहा है कई अपशब्द का भी इस्तमाल किया गया है शियुसेना ने अपशब्दों का इस्तमाल किया है लेकिन जब नरेंदर मोदी जब अमेरिका में थे अभी अमेरिका में जो कारकरम था उसी बीच में खबर आई इनके की महराष्ट में कई कारकरम होंगे और उसके तुरंत बाद शियुसेना की तरफ से बयान आया एक तरीके से मोधी को चनौती दी गए कि अगर महराष्ट में अगर मोधी की लहर है तो मोधी क्यों आ रहे हैं यहां पे पचार करने यह कहा गया और यह इसलिए कहा गया कि मोधी में चीजों को मह महाल को और सबको साथ लेका चलने की उनकी जो नीती रही है वैसे महाल बदलने की कुवत है उसी कुवत की वज़े से शियुसेना इनसे डर रही है और लगातार हमले कर रही है शियुसेना की तरफ से लगातार हमले हो रहा है एक तरसी के से ऐसा नजर आ रहा है कि जैसे वह लडाए शीवसेना और भाजपा के बीच हो गई हुँ लेकिन BJP ने कुछ भी कहने से मना किया है उसका दरसा सीधा-सीधा वोट-बैंक, मराथि वोट बैंक है मराथि वोट-बैंक है मराथि वोट के लिएwa का हैि मनसे ने ये कोशिश करके बाहरी मुंबई के महराश्ट के बाहर के लोगों को वहां से हटाने की कोशिश की तो ये सब मराथी वोट बैंक के लिए ये सब किया जा रहा है लेकिन अब मोदी ने जो यह भाशन दे दिया ये कह दिया कि जो है तो प्रांती है पर प्रांती है और जो भी हो अंदर जो भी महराश्ठ के हो महराश्ट के बाहर के हो अब इस तरीके की राज्जीत नहीं चलेगी खुल मिला करके वो सब को लेका चलना चान रहे हैं ये बहुत बड़ी रन्नीत है और इस रन्नीत से अगर आप जाकर के देखें अगर तह में जाकर के देखें तो इस रन्नीत से शिवसेना घबराई हुई है चली शिवसेना को घबराट है या नहीं है लेकिन दिनेजी सवाल ये है कि क्या बीजेपी इस वक्त positive politics कर रही है जो आखर अंदर खाने की जो खबरे सामने आई शिवसेना को लेकर कहीं न कहीं बीजेपी के अंदर ये डर था कि उत्तर भारतियों वाला मसला सामने ना आ अब सवाल ये है कि अगर बीजेपी पर निशाने स्थादे जा रहे हैं शिवसेना की तरफ से तो खुद नरेंद्र मोदी ये कह रहे हैं कि वो इस तरीके से कोई भी टिपनी नहीं करेंगे बीजेपी टिपनी नहीं करेगी ये एक लोगों की जो भावनाएं हैं उसे अपन जुकानी की वाली पॉलिक्स है पॉजिटिव पॉलिक्स है नहीं सुमिझ जी अगर ओम जी की बात को ही मैं आगे बढ़ा हूँ तो देखिए आज ना दुव्धा पायटी के सामने है और ना दुव्धा महाराष्ट के ओटरों के सामने हैं आज सब कुछ जैसे जैसे चुन अगर आप ऐसा दावा कर रहे हैं ऐसा क्या बदल गया है इन चार-पास दिनों के अंदर या इस हफते के अंदर। उसका कारण ये है कि हमारी जो लड़ाई है जिसकी चर्चा आप भी कह रहे थे कि उसे ना पर आप नहीं बोल रहे हैं, आपकी पार्टी नहीं बोल रही है, असल में वहाँ सत्ता में कौन है, वहाँ सत्ता में कांग्रेस और NCP थी, 15 सालों से उन्होंने भाराष्ट्रा की जो वह कि उद्धव ठाकर या शिवसेना पर कोई भी निशाना नहीं साधेंगे, अब तक शिवसेना की तरफ से बीजेपी पर निशाना ये कह कर साधा गया है, कि बीजेपी ने गटबंधन तोड़ा है, हालाकि आपके नेताओं की तरफ से भी यहीं कहा गया, अब तक ऐसी को कोई बड़ी बाते सामने नहीं आई है जिसमें कहा गया हो कि शिवसेना ने ये घोटाला कर दिया है या बीजेपी ने ये कर दिया है बड़े आरोप प्रत्यारोप का दौर अब तक शुरू नहीं हुआ है अब तक सिर्फ गडबंधन को लेकर ही जो है मिर्चिया सामने आ रह है वो अफस्वस दोनों पार्टियों की थी दोनों लोग चाहते थे लेकिन किसी पार्टी के धंता की वज़ा से हो गया उमुद्दा पुराना हो गया अब समझ लिए हम चुनाओ में हाँ लगलग पार्टी के रूम में चुनाओ तो अब उमुद्दा ही नहीं रह गया ले कि अभी जो है दसारा बीता है उसका कारण यही है उस दसारा में जो हम लोग सिंबूलिक रामण का दहन करते हैं राम के रूप में उसके नाभी की बात की जाती है कि बार बार राम चरित मानस में आता है कि नाभी में अमरित्था रामण के नाभी का मतलब है कि उसके केंद में क्या है आज हिंदुस्तान के केंद्र में जो सबसे बड़ा रावर है वो ब्रस्टाचार है और उसकी पहचान भारती जनता पार्टी या नरेंद मोदीजी ने ठीक से कर लिए इसलिए उनका प्रहार भी उसी ब्रस्टाचार पर हो रहा है और मुझे लगता है कि कांग्रे के अमरित को खत्म करने के लिए वहां की जनता भारती जनता पार्टी के साथ है वर्मसाब लोगों को ये मैसेज पहुचाने की बीजेपी की तरफ से कोशिश की जा रही है कि कहीं न कहीं अगर खलनायक के तौर पर दोनों का गड़बंधन तूटा है तो उन दोनों अले ही प्रधानवंति नरेंद्र मोदी ये कह रहे हैं कि वो उनके खलाफ कुछ नहीं बोलेंगे पॉजिटिव पॉलिटिक्स का जो मैंने यहां पर नाम दिया एक तरफ कॉंग्रेस एंसी पे मनिशाना साधा जा रहा है हाला कि प्रधानवंति जानते हैं कहीं ना कहीं उन पे अपने काम संभालें या फिर महराष्ट चुनाओं की कमान अपने हाथों मिलें नरेंद्र मोदी से उन्हें बहुत जादा डर है कि उनकी जो पोजेटिव पॉलिटिक्स है वो एक चीज़ को विकास को उन्होंने ऐसा हथियार बना लिया है वो ऐसा हथियार उनके हाथ कि जिसकी इसका काट किसी के पास नहीं है किसी भी पार्टियों के पास नहीं है आज उन्होंने कहा कि मैं शियुसेना के खिलाप नहीं बोलूँगा शियुसेना के खिलाप नहीं बोलने का उनका सीधा सा मकसद है कि जो बाला साहब ठाय करे का साथ जो मिला था बीजेपी को तो कहीं न कहीं वो चाहते हैं कि हम लोगों ने साथ एक निभाया और एक मराथी वोटों मराथी लोगों का जो एक जो सम्मान करते थे बाला साहब का तो उस सम्मान की वज़ा से वो उस वोट बैंक को किसी भी तरीके से नहीं नाराज करना चाहते हैं मिला करके वो चाते हैं कि हर किसी को हम साथ लेकर के चले न पर प्रांतियों न प्रांतियों किसी भी तरीके का विवादास्प चीजों को दर्किनाश्य और यही चीज़े जो है वहां शिवसेना को नागवार गुजर रही है शिवसेना बार बार हमले करें मैं आपको एक वोटर हैं उनको भी साथ नहीं कोशिश की है उत्तर प्रदेश बिहार उत्तर भारत के जो भी बड़े नेतागन हैं इस समय वो महराश्ट में हैं और महराश्ट में जा करके वो नीचले अस्तर पे ये नहीं कि वो भाशन दे रहे हैं वो नीचले अस्तर पे बूथ लेवल पे सामने आता है जब आप देखेंगे तो वो इतना जबर्दस्त है कि उस तरीके की प्लानिंग बूथ लेवल पे तो आप था तो कहीं न कि प्लानिंग जो है आपर स्टॉंग के जारी है प्लानिंग उनकी स्टॉंग है अपर दिनेश जी सवाल यह है कि जिस तरीके से प्रधान प्रदानमंती नरेंद्र मोदी को आने की क्या जरूरत है। शिवसेना को लगता था कि बीजेबी के पास चेहरा नहीं है। प्रदानमंती नरेंद्र मोदी के बाद आप लोग कोई ऐसा चेहरा सामने नहीं ला पाएं। जिसके बाद महराज की जनता उस पर विश्वास कर सके। प्रदानमंती का चेहरा है जो लोग सब हमें आपने दिखाया। प्रदानमंती के लिए लाएंगे। और जब मोदी जी का नाम सामने आये तो लोग कहते थे भारती जनता पार्टी का कहीं पता नहीं चलेगा। और जो लोग कहते थे कहीं पता नहीं चलेगा वही आज मोदी जी ने उद्रित किया। कि emergency के बाद तो Congress Party कम से कम सव सीटे जीती थी, लेकिन इस महाँ emergency के बाद, जब मोदी जी सामने आए तो 44 पर सिमट कर रहे गए, अभी जो दो सीटे Congress Party वहाँ पे जीती हुई लोग समय में, चौर NCP ने, इस चुनाओ के बाद आप देखिएगा, और मोदी जी ने आज कहा भी कि आपको magnified glass क्या हो सकता पड़ेगी Congress और NCP कहा हैं, तो निश्चित तोरु पर मेगनिफाइंग ग्लास की बाद जरूर आएगे, जाहिर है, जिस तरह के बाद कर रहे हैं सुमिझ जी, यह party बनाती है, किस काज करता को, कहां पे fit करना है, पार्टी अपना समय पर समय पर न क्या यह कहना चाहते हैं, कि गोपिनात मुंडे के बाद कोई नेत्रत करने के लिए महरास्ट में आगे नहीं आ पाया है, इसलिए उन्हें केंदर शोड़ कर यह आना पड़ा है, जैसे प्रमोद महाजन जी के साथ हो गई, आकस्मिक तोर पे, फिर मुंडे साथ के साथ हो ग आगे आगे, राजी प्रताब रूडी पर एकनात खड़से पर, क्या है, वो भरोसा नहीं जता पाये हैं अब तक आप लोगगे, सब पर भरोसा है, वो पारिटी के कार्च करता है, लेकिन मैंने पहले ही कहा है, कि जो पारिटी के बरिशने, आपके घर परिवार में, किसी दिख्तेदारी में दिक्कत हो जाती है, तो घर परिवार का, जो मुखीया होता है, वही आगे बढ़ कर, बाकि साहथा देने क्लिए सब आते हैं, सब कापना अ अलाग अलाग काम होता है, हर तरह से लोग सहयो करते हैं, लेकिन जो मुखीया होता है, उसका काम जświadा होता है, तो निश्चित तोर पर आज प्रधान मंत्री जी देश के मुखियां है, पार्टी के चेहरा है, पार्टी के लिए एक चेहरा नहीं डून पा रहे हैं, फिर मुख्य मंत्री का क्या होगा? नहीं, उसकी चिंता ही नहीं है, जहां जहां आप देखियें, जब भी आउ सकता पड़ी है, तो भारती जंता पार्टी उस चेहरे को लाके सामने रखी है, उस चेहरा निश्चित तोर पर चुनाव हो जाने दीजिएगा, वहां के बिधायक अपने आप उस चेहरे को चुन ल ठीक है, वह एक बात मैं मानता हूँ कि गोपिनात मुंडे बड़े नेता है, बीड में किस तरीके सा या महाराज में उनकी क्या चवी रही है, उसे नहीं बढ़ा जा सकता है, लेकिन अगर मैं इसके उलट दूसी तस्वीर देखू, वह क्या कहना चाहते है, वह इशारा किस हमाराज्ट में, और उस जगा को भरने के लिए तुरंत का वो नहीं है कि ऐसी रणनीत की जो तुरंत उस जगा को भरा जा सके, इस वज़ा से उस जगा को भर नहीं पाए, एक नेता वो घोशित नहीं कर सके, और इसलिए शिवसेना चुटकी ले रही है, और भी वहां के आप आईए एक दूसरी तरफ इस चीज़ को देखते हैं, अब बीजेपी की रणनीत पे आईए, इन्होंने कहीं भी किसी भी राज्य में अपना एक घोशित मुख मंतरी, चुनाओ से पहले मत्ब मुख मंतरी की घोशना नहीं की है कि हमारे ये मुख मंतरी होगा, ऐसी गोशना इन्होंने अब तक असपस्ट तोर पे नहीं की है, कुल मिला करके ये है कि मोधी को ही चेहरा बना करके लड़ा गया, ये रणनीत है कि जब हम चुनाओ जीत जाएंगे, अपनी योजना के इसाब से, तो उसके बाद जो है, सो हम नेता का या मुख मंतरी का जबाव भी हुए थे, उस वक्त कि परदाम अधिन नरीदर मोधी को आगे नहीं किया गया था, क्या इस बार बीजेपी अगर आगे यहां पर कर रही है, तो क्या इस बार कुछ परस्थतियां बदलने की ओर इशारा हो रहा है, बहुत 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 आप अपने जवाब हां या ना में भीच सकते हैं, जवाब के लिए आप एसमस कर सकते हैं, एसमस करने के लिए अपने मैसेज बॉक्स में जाएं, एस यू टी लिखें, फिर स्पेस दें, फिर अगर आपका जवाब हां है, तो यस लिखें, और अगर ना है, तो नो लिखे इस मेंसज को आप 0875-0047-855 पर भेज दे आप अपने जवाब हमारी वेबसाइड www.sudarsiannews.com पर ज़ाकर भी दे सकते हैं सवाल का जवाब अगले दिन रात 9 बजे के शो में दिखाया जाएगा तो कल रात 9 बजे के शो से पहले अपनी प्रितिक्रियाएं आप हम तक पहुँचा सकते हैं इसी के साथ हमारी इस खास पिशकश में इतना ही बाकी ख़बरों के लिए देखते रहिए सुदर्शन दिस जए